सत श्री अकाल बेटा जी, हमने पिछले वीडियो में पोजीशन Time Graph बनाने सीखे थे। इस वीडियो में हम पोजीशन Time Graph से Velocity Time Graph कैसे बना सकते हैं, हम ये चीज़ सीखेंगे। तो एक एग्जांपल ले लेते हैं, एक पोजीशन Time Graph लेते हैं और फिर उसे कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं Velocity Time Graph में। बहुत सिंपल है, थोड़ा ध्यान देने की बात है बस। देखिए, जैसे पोजीशन Time Graph एक एग्जांपल ले लेते हैं, मैं यहाँ पे एक ड्रॉ कर देता हूँ। सपोज कीजिए आपको एक टाइम और पोजीशन टेबल मिला था, उस हिसाब से आपने पॉइंट्स लगाने शुरू कर दिए। ये पॉइंट्स, ये पोजीशन थी, हर एक फर्स्ट सेकंड में ये पोजीशन थी, टू में ये, और इस तरह से हमने पॉइंट्स मार्क कर लिए। ठीक है, तो इस तरह से हमने ये ग्राफ बना लिया। तो हमें अब बोला जा रहा है कि इस ग्राफ से आप Velocity Time Graph बनाइए। Very simple, Velocity Time Graph बनाना है तो सबसे पहले वेलोसिटीज पता होनी चाहिए। जीरो से वन क्या वेलोसिटी है, वन से टू क्या वेलोसिटी है, टू से थ्री क्या है, ऐसे सो ऑन। तो हम सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि what is the velocity होती क्या है, वेलोसिटी हम कैसे निकालते हैं, it is displacement by time. ठीक है, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। तो हम क्या करते हैं, डिफरेंट इंटरवल्स ले लेते हैं, उसमें जितनी डिस्प्लेसमेंट हुई हमें पता होनी चाहिए, ठीक है, और उसको डिवाइड कर देंगे जितना टाइम लगा उससे। तो यहाँ पर एक टेबल टाइप बना लेते हैं। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ टाइम इंटरवल और यहाँ पे लिख लेता हूँ वेलोसिटी। उस टाइम इंटरवल के लिए क्या वेलोसिटी रही, ठीक है, जो किससे मिलेगी, डिस्प्लेसमेंट और उतना जितना टाइम लगा उस <clears throat> displacement में उसको डिवाइड करने से। Let's see, तो यहाँ से देख लेते हैं कितने टाइम इंटरवल है हमारे पास। जीरो से वन है, जीरो से वन देखा, सेकंड, सेकंड मान लीजिए, आवर्स मान लीजिए, ठीक है, मैंने यहाँ सेकंड्स माने हैं, यहाँ स्टेप्स माने हैं, मीटर माने हैं, जो आपका मन करे। तो जीरो से वन टाइम इंटरवल में two steps have been taken, या टू मीटर्स जो है ऑब्जेक्ट चला है। तो डिस्प्लेसमेंट is plus two और we can write simply two divided by क्या, कितना टाइम लगा, वन सेकेंड ही लगा। तो velocity is two metre per second, और यूनिट से आगे लिख दीजिए अगर आपको लिखना है तो। वन से टू क्या हुआ है, पॉजिटिव वन का डिस्प्लेसमेंट वन सेकेंड में, पॉजिटिव वन का डिस्प्लेसमेंट वन सेकेंड में, यानी कि वन लिख सकता हूँ। अब यहाँ से देख लीजिए नेक्स्ट कहाँ पे पॉइंट आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, यानी कि टू से फोर, टू से फोर सेकंड, टू सेकंड्स में क्या हुआ है, the object has come two distance नीचे, दो स्टेप नीचे आ रहा है। नीचे आने को डिस्प्लेसमेंट में क्या बोलते हैं, नेगेटिव टू। तो हम बोलते हैं कि minus two, minus two steps लिए कितने सेकंड में, दो, minus two divided by two is minus one. ठीक है, ये हो गया टू से फोर में, सॉरी यहाँ टू से फोर, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट फोर पे था ना। अब फोर टू सिक्स क्या हुआ है, इन टू सेकंड्स में the object has remained stationary, खड़ा रहा है कौन सी पोजीशन पे, वन पोजीशन पे। तो there will be speed, velocity no. अगर आप खड़े होते हैं तो ना आपकी कोई स्पीड होती है ना आपकी कोई वेलोसिटी होती है, क्योंकि आपकी पोजीशन चेंज नहीं हो रही, which is remaining same as one. तो ये हमारा टाइम इंटरवल के साथ हमने वेलोसिटीज कैलकुलेट कर ली।
ठीक है, टाइम इंटरवल के साथ वेलोसिटीज कैलकुलेट कर ली हैं और अब हम उससे Velocity Time Graph बना लेते हैं। तो जीरो से वन वेलोसिटी क्या रही, जीरो से वन टाइम इंटरवल में टू रही। तो हमें कलर चेंज कर लेता हूँ, जीरो से वन वेलोसिटी जो थी वो हमारी टू रही। ठीक है, तो एक स्ट्रेट लाइन से रिप्रेजेंट कर दिया कि हर एक पॉइंट पर वेलोसिटी सेम थी, कांस्टेंट थी, विच इज वैल्यू क्या थी उसकी टू। वन से टू क्या हुआ, वन से टू टाइम इंटरवल में वन वेलोसिटी रही, यहाँ लाइन बना दी, स्ट्रेट लाइन है, सॉरी ड्राइंग थोड़ी मैं करेक्ट नहीं हो पा रही है, but this is are the straight lines. उसके बाद टू टू फोर क्या हुआ, यानी कि टू से फोर ये इंटरवल है, इसमें क्या हुआ माइनस वन वेलोसिटी। तो माइनस वन वेलोसिटी कहाँ, यहाँ ढूंढनी पड़ेगी मुझे, ये इधर माइनस वन है, ये देखिए यहाँ पर है ना माइनस वन, और टू से फोर तक लाइन बना देता हूँ। ठीक है, इसको भी डॉटेड से मिला देते हैं। उसके बाद four to six zero, zero velocity कहाँ पे है, यहाँ पे। ठीक है, this is our Velocity Time Graph. हमने कहाँ से बनाया, पोजीशन टाइम ग्राफ को रीड करके। सिंपल। एक और क्वेश्चन करते हैं और फिर समझते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। तो हमने Velocity Time Graph निकालना है, तो अब हमारा काम क्या बन गया है कि टाइम इंटरवल हमें पता हो और उस टाइम इंटरवल में कितनी वेलोसिटी रही है वो हमें पता हो। तो देख लेते हैं जीरो से थ्री इंटरवल। सो जीरो से थ्री इंटरवल में क्या होगा, कितने स्टेप लिए गए हैं, कितनी डिस्प्लेसमेंट हुई है, थ्री की डिस्प्लेसमेंट हुई है। Three displacement in three seconds means three displacement हुई है या थ्री मीटर लिए हैं तीन सेकंड में, तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी, three by three is one. Good. अब हमने क्या करना है, थ्री से फाइव सेकंड इंटरवल आ गया हमारा, थ्री से फाइव क्या हो रहा है, थ्री से five sir it is taking two step downwards. Downwards का मतलब माइनस तो लेना पड़ेगा, माइनस टू कितने सेकंड्स में, टू सेकंड्स में, minus two by two is minus one. Five to six क्या है, five to six sir flat line है। फ्लैट लाइन का मतलब पोजीशन रिमेन सेम, जब आपकी पोजीशन सेम होती है तो आपकी वेलोसिटी जीरो होती है। अब ग्राफ का काम हो गया, हमने ग्राफ से ये वेलोसिटीज निकाल ली डिफरेंट डिफरेंट टाइम इंटरवल में। अब हमें बस वो टाइम इंटरवल में ये वेलोसिटीज भर देनी है Velocity Time Graph में। तो जीरो से थ्री कहाँ तक है, जीरो से थ्री देखिए यहाँ तक है ना टाइम इंटरवल, ये सेम ही समझ लीजिए, one two three four five six लिखा हुआ है यहाँ पे। तो तीन सेकंड में क्या वेलोसिटी रही है, वन। कलर चेंज कर लेता हूँ जैसे पता लगे डिफरेंस। तो वन वेलोसिटी रही, वन टू, ठीक है। थ्री टू फाइव क्या रही है, minus one, three to five रही है माइनस वन। तो ये हमारा three to five time interval है, स्ट्रेट लाइन यहाँ पे जाएगी। उसके बाद वेलोसिटी जीरो, जीरो कहाँ पे दिखाऊं, फिर से जीरो लाइन पे ही दिखाओगे ना, और एक सेकेंड का, और इसको कंटिन्यूटी के लिए हम डॉटेड लाइन से मिला देते हैं। तो this is the Velocity Time Graph for this position time graph. Let's do one more example.
ये स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। तो हमें बोला Velocity Time Graph बनाओ, हमने कहा ठीक है, टाइम इंटरवल में वेलोसिटीज निकाल लेते हैं, तो वेलोसिटीज में वो फिलअप कर देंगे और हमारा Velocity Time Graph तैयार हो जाएगा। तो टाइम इंटरवल देख लेते हैं और वेलोसिटी देख लेते हैं। वेलोसिटी याद है डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होती है, तो देख लो टाइम इंटरवल पहला कौन सा ले सकते हैं, स्ट्रेट लाइन कहाँ तक जा रही है, फोर तक, तो ले लीजिए जीरो से फोर तक टाइम इंटरवल हो जाएगा एक, ठीक है। जीरो से फोर कितनी डिस्प्लेसमेंट हुई है, four, positive four, four by four is one, again one, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, ऑब्जेक्ट नीचे आया है फोर टू फाइव, देखो फोर टू फाइव क्या हो रहा है, फोर टू फाइव क्या हो रहा है, एक सेकंड में नीचे आ रहा है, कितना, माइनस वन बोलूंगा, माइनस वन डिवाइडेड बाय कितने सेकंड या कितने आवर्स जो भी आपने यूनिट लिया हो, वन ही है, तो minus one by one minus one ही रहेगा। ये हो गया फोर टू फाइव। Now story क्या है, फाइव टू सिक्स में, फाइव टू सिक्स में देख लेते हैं, फाइव पे कहाँ था थ्री, अच्छा सिक्स में कहाँ था जीरो, ओके, तो it has must have taken three steps downwards, कितने सेकंड में, ओनली वन सेकंड में, तो माइनस थ्री, ओके, तो this happened in five to six, ठीक है। अब हमने ग्राफ से काम ले लिया जो लेना था, टाइम इंटरवल और वेलोसिटीज निकल गए। अब यहाँ मैप करना है टाइम इंटरवल के हिसाब से, कलर डिफरेंट कर लेते हैं। Zero to four what is happening, zero to four, zero to four time interval देखिए यहाँ पे सेम ही है, ठीक है। जीरो टू फोर स्पीड रही है सर वन, वन स्पीड यहाँ से, वेलोसिटी यहाँ से मिलेगी जीरो से फोर तक, ये देखो फोर थे ना, ये भी one two three four five six मैंने लिखा नहीं है क्योंकि सेम मैंने यहीं को एक्सटेंड किया हुआ है ग्राफ को। उसके बाद फोर टू फाइव क्या होता है, माइनस वन, तो four to five minus one, और five to six minus three, five to six minus three. So this is the velocity time graph, ठीक है। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, प्रैक्टिस कर लीजिए आप। जब भी मैं क्वेश्चन कर रहा हूं तो खुद से बनाने की पॉज करके खुद आंसर निकालने की कोशिश कीजिए, और उसके बाद अगर नहीं निकलता है या आपको कंफर्म करना है तो आप वीडियो फिर चालू कर दीजिए, तब आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी। तो मैं इसलिए ज़्यादा क्वेश्चंस ले रहा हूँ जिससे आप बार बार प्रैक्टिस करें और आपके डाउट्स क्लियर हो सकें। फिर से लेते हैं एक और एग्जाम्पल। देखो इस तरह से सीढ़ी की तरह जा रहा है ये पोजीशन टाइम ग्राफ, तो हमारे को क्या करना है, Velocity Time Graph बनाना है, तो वेलोसिटी चाहिए टाइम इंटरवल्स में। तो देख लेते हैं कौन कौन से टाइम इंटरवल हमें इंपॉर्टेंट रहेंगे, जहाँ पे कुछ स्लोप चेंज हो रहा हो वही चाहिए हमें, ठीक है। पहले जीरो से वन क्या हुआ है, what is the displacement, zero, ठीक है, जीरो से वन लिख लेता हूँ। जब डिस्प्लेसमेंट जीरो है तो वेलोसिटी तो ऑटोमेटिकली जीरो हो जाएगी, zero by anything is zero. अच्छा वन से टू क्या हो रहा है, अब आप ग्राफ देखते जाइए, मैं बोलता जाता हूँ, आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कितना स्टेप लिया है, प्लस टू, कितने सेकंड में, one, two by one is two, okay. Two से फोर देखिए ग्राफ को, फ्लैट लाइन आ गई, पोजीशन सेम रही, ज़ीरो वेलोसिटी। फोर टू फाइव क्या हो रहा है, पॉजिटिव वन स्टेप लिया जा रहा है, एक ऊपर टू से थ्री जाएगा ना ऑब्जेक्ट, फोर टू फाइव में एक एक सेकंड में एक स्टेप लिया जा रहा है, वन। और फाइव टू सिक्स क्या हुआ, फिर फ्लैट लाइन है सर, इसका मतलब ज़ीरो, ठीक है। फ्लैट लाइन ज़ीरो क्यों बोलते हैं velocity, because it remains the same position. Five पर भी थ्री पोजीशन पे था और सिक्स पर भी थ्री पोजीशन पे था, तो अगर आप सेम जगह खड़े रहोगे तो वेलोसिटी आपकी ज़ीरो निकलेगी। अब हमें इससे काम नहीं, इससे काम जितना था वो निकाल लिया। अब हमें इन टाइम इंटरवल्स पे ये वेलोसिटीज भर देनी है। ज़ीरो से वन में ज़ीरो वेलोसिटी रहती है तो सेम ही आ गया इस तरह से, ठीक है। वन से टू क्या हो गया, वन से टू सेकंड में वेलोसिटी हो गई टू, ठीक है, तो ऐसे भर देते हैं। टू से फोर, टू से फोर, हाँ टू से फोर याद रखना, टू से फोर फिर ज़ीरो हो गई है तो फिर ज़ीरो वाली लाइन पे आ गए हम, ठीक है। फोर टू फाइव क्या है, one, four to five one, और फाइव टू सिक्स ज़ीरो। और कंटिन्यूटी के लिए हम ऐसे डॉट्स लगा देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्या बन गया, Velocity Time Graph. हमने कहाँ से निकाला है ये, पोजीशन टाइम ग्राफ से। किस तरह से हमने हर एक पॉइंट का टाइम इंटरवल का जो इंपॉर्टेंट टाइम इंटरवल थे जहाँ स्लोप कांस्टेंट रह रही है, वहाँ पे हमने क्या किया, हमने उनकी वेलोसिटी निकाल ली और उन वेलोसिटी को एक टेबल में लिख दिया और उस हिसाब से यहाँ पे मैप कर दिया, ठीक है। अब हम अगले वीडियो में क्या करेंगे, we will go the other way, यानी कि हमें Velocity Time Graph दिया हो तब हम पोजीशन टाइम ग्राफ कैसे निकाल सकते हैं, that we will do in the in our next video. Thank you.